नमस्कार मैं हूँ गौरश स्यास्तों दोपर चर्चा में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है चर्चा बड़ी हैं मैं क्योंकि चर्चा राजनती पर नहीं है पर चुकि जब बात देश की होती है तो यहां पर सत्ता पर्च से जबाल भी होना चाहिए और यहां क्यों शलक हार्से हैं उनमें लगाता लोगों की जान जा रही है कल एक बड़ा भीशन हार्सा हुआ और उसमें एक बड़ी पुलिस अदिकारी का एक लोटा बेटा जिसकी उम्र महज 9 साल थी उसकी मौत हो गई रेसिंग की जा रही थी और रेसिंग के दोरान जिस तरह से गती बड़ाई गई देर सो करने की जांच की गई उस जांच में किसी की जान चली गई एक मा के सामने उसके बेटे ने दम तोड़ दिया एक ऐसा हार्सा कि सबकी सांसे थम गई और रूर काप गई कि बहुत बड़ी बात होती है कि कि किसी मा के सामने उसकी बेटे की जान च यह मामला मैं से निरु अधा रहा हूँ कि यहाँ पर एक अधिकारी की बेटे की जन गई है बलके मामला इसले उठा रहा हूँ क्योंकि यह ना जाने कितने नोनेहाल हमारे तेज गती के भेट चड़ जाते हैं ना जाने कितने युबा अपनी नदाजी में दूसरों की जान ल विखाद जाते हैं किसी का एक लोता बेटा चल जाते है तो ना जाने कितने मासूम अब तक हो आ कि बेट चली जाते हैं सटक हारशौं के अगर हम आकणों की बात करें तो हमारे दिस में लगालबभग 6 परसंट इससे परसंट ले अपनी जो जान वो गवार देते जो सड़क हार्सों का अगर यह आकड़ा हम तै करेंगे अगर एक लाख सड़क हार्से हैं तो लवस 66 जानी 66 जान युवाओं की जान चली जाती है उत्तपरिस के बात कर तो उत्तपरिस में 20 यार से ज़्यादा युवाओं की जान पिती बर्स चली जाती ही शडखार्सों की चलते कारण क्या है रप्तार कारण यहाँ पर लापरवाही कारण यहाँ पर सुष्ट प्रसासन मैंने सुष्ट प्रसासन की बात यहीं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अगर लगातार किसी जगह पर रेस हो रही है तो वहाँ पर ट्रैफिक की लोग उसको रोकने के लिए क्यों नहीं है अगर रोट खाली है एनच है या बड़ी है चोड़ी है रोट तो वहाँ पर रेस करनी की अरुमती उन्होंने उनको किस सिस्टम ने दी है और वो वहाँ पर रेस कर रहा है तो इसके पीछे किसकी अरुमती है अगर वो रेस कर रहा है वो लगातार करते जा रहा है उनकी खि की जा रही है तो जम्मिदारी किस की है यहां जम्मिदारी सिस्टम की है वो सिस्टम जो आपको कहता है कि आप सुरच्छित हैं वो सिस्टम जो बोलता है कि नहीं हमारी बियुस्ता चाक चौबन ने आपको सड़क पर निकलने में कोई गुरेज नहीं है पर नाद्या ने यहा हो गया है जो तमाम शिस्टम है उनकी बात कर ना जा रहा हूँ कि यहां पर केहल एक पुलिस अधिकारी के बेटे की चान का मामला नहीं है यहां पर जस तरह से भेतरी जाम लगता है भेतरी पहांच चल ला है उसका जिम्दार कौन है मैं आपको यहाँ पर एक बात और कहना चाहूंगा इस जर्चा शुरू करने के पहले कि एक टकनीक आई थे रिक्सों का क्या जो बिना लाइड के यहाँ पर छेजे सवारी बढ़ाल के चल लाएं जो अपनी चाहन तो जोखम में डाल ला हैं जो की रिक्से में बैठे हैं यह बाबार कर रहा हूं यह रिक्सा की जो इसको पर्याबरणों को देखते हुए लाया गया था और उसके बाद जिस तरह से चीजे हुई है वो आपके सामने हैं मैं अपकोर चर्चा बेसा है महाँ सार मेहाँ जोड़ चुक है आप सबको रूबर करा दूँ चुकि यहाँ पर बात करना जरूप करना बहुत आवस्चक था बेवेग सियास्था भारत पार्टी आप पच्छल रखेंगे समाने पार्टी आप रहे देंगे और समास से भी क्यों हमासा भाई बेवेग सर्मा जोड़े हुए है क्योंकि बेवेग भाई तमाम जन सिबा के मुद्धों पर अपनी चर्चा करते रहते हैं और कई जगह जहाँ पर लाइट नहीं रही है और उन्होंने अपनी पहल करके म बढ़िया है पांच राज़वे चुनाव हो रहा है बड़ी बड़ी सभाय हो रही है बड़े बड़े जलसे हो रहा है बड़े बड़े आयोजन हो रहा है चुनाव जरूरी है बिल्कुल जरूरी है पर अगर सिस्टम हम राजधानी लखनू में भी मेंटेन नहीं कर पा रह रहे हैं अगर राज़ाई लखनु में ही कमिस्टर और डीम के कई वर आरेस दिये गए के इन रूटों पर इरिफ से नहीं चलेंगे वो चल लाएं और राज़ाई लखनु में ही बड़ी बड़ी रोडों पर सुंसान रोडों पर रेसिंग हो रही है तो जिम्मिदार कौन है जम्मिदार यहां पर सरकार है सासन है प्रसासन है जो उसकी जम्मिदार ही लेता है कले के नौनिहाल की जान गई कले पच्चे की जान गई वो जान की यहां पर कीमत कौन समझेगा कि अबल उसकी मा जिसका वो बेटा था या उसका पिता जिसका वो बेटा था या जिसके पर परवार का वो बंस था आप समझेंगे अगर समझ रहे हैं तो मुझे इस चर्चा में अपनी राहे लीजिए बेबक सिवस्तो जी रीजिए ब सकते लिए लुकेश से ना अब अपने अब तो छागे लिए इसप की सुख समझ लेदना वहीं इसी परवार का दस्ताल का बेटा इस तरह से दुरुगटना में काल कौलित हो गया इसका सक्कू अफ्सोस है अब रही बात जहां तक रूप दुरुगटनाओं का है यह तो परल्लेमेंट में आकरे दिये जा चुके हैं कि बारत में लगवग साल भर में देड़ लाप में होते हुई दुरुगटनाओं में और बारत सीरस परस्त बीस देशों में नंबर एक पे हैं जब से नितिन गटकरी जीद विवाग के मंत्री बने हैं गगातार इसमें तुरस्च्छा फीचर बढ़ाए जा रहे हैं चाहें सीट बेल्ट लगाने का विसे उस पर भी कानून लाया गया चाहें बाइक पे हेलमेट लगाने का विसे हो उसको भी अन्यवार किया गया बारी जुर्माना किया गया आपने देखा हो कि तमाम जगार रोडों पे इस्पीडो मीटर लगाए गए उसके अताथ इलेक्टानिक चलान भी किया गया जहां भी आप उबर स्पीड हो गया आपकी चलान की ब्योस्ता भी बनाई गई इस तरह से लोग शड़क पे नियमों का पालन करें इसकी चिंता में सरकार ने बहुत से कदम उठाए अच्छा लेकिन लोग हैं की मानते नहीं कुछ हमारी आपकी नयची तैट होते नागरिक करतब होते हैं हर चीज़ आप आपको सरकार बताए सरकार ने सारे नियम बता दिये और कानून में खुब बना दिये और उसके पालन में आप जरावी रुची ना ले चलान दर चलान आपके रखते जा रहे हैं जिए उसके बावदूर भी अगर इस तरह की लोग सुधर नहीं रहे हैं है लाइसंस है उनके कंसीलेशन की भी प्रावजान किये गए हैं लेकिन यह सब हमारी आपकी में जिम्में जा रही है कि हम आप जब सारक पे चले तो चैतन रहें और कोई ऐसी अ सब्सक्राइब करें अब को रास्ता बताने के लिए पुलिस उपस्तित नहीं रहेगी अच्छा हर जगह आप पी मेटर नापने के लिए पुलिस नहीं रहेगी जो दुगतनाय भारत में दर्ज की गई है गवरोजी जी उसमें 1.9 परसेंट जो दुगतनाय है क्यों नसे में डाइविंग को लेकर नब्वे परसेंट तेजगती ओवर्टेकिंग और खतरनाक डाइविंग को लेकर के हुई है यह इस्तिति है कि अब इसमें बताईए कि कोई स्पीड से गाली चला रहा है उसको एक दो जगहां तो स्पीडो मेटर नापके रोग देगा लेकिन जहां लोग सुन्शान सलकवाते वहां फिर स्पीड पर कर लेते हैं यह तो लोगों को अपनी आद्टों में सुधार करना होगा इसी तरीके से अपने दमाग अच्छी वजाए जो चीज हमें पता है वह बता रहे थे आप चलिए मेरा सवाल ले लिजे आपने के नि किस रिपने कामड़ी किस की है मेरी तो है नहीं सरकार की है ट्रैफिक की है पुलिस परशासन की है अगर आपको जो मैं बात बता रहा हूं आप रात को जाके या सुबह जाके दे सकते हैं कि किस कदर जहां पर मैं आपको घटना हुई है जनेश्वर मिसल पार्क के पास दसनब्बे चौराहे के पास अम्मेटकर उध्यान के पास किस कदर से तेज रेसिंग रफ्तार हो वहां पर रेवो रेसिंग होती है गाड़ी चलाई जाती है रफ्तार से वहां रेसिंग की जा रही है और बे अंदाज तो बहाँ पर अगर केबल चालान से खाना पूर्ती होगी तो बहाँ पर इस तरही घटाओं को आप कैसे रोकेंगे क्योंकि यहां पर एक घटना नहीं इसके पहले भी तमाम घटना हुई है कि जहां पर रोट खाओ खास और जनिश्वर में से पाक के पास एकाना स्ट्रीडियम की रोड के पास और दसनब्बे के पास बेतरीब गाड़िया लगी रहती है और बेतरीब गाड़ी चलाते है जान जान होती है अब 302 बोलें या 304 बोलें पराल किसी के परवार का चला गया है गाड़ी फार साथ बार खाना को और यहां पर ट्रैफिक पुलिस अगर जरुमाने के साथ थोड़ा रोगना सुरू कर दे तो साहर इस तरह के हार से नहीं होगे नोने-अपनी जिन्डिगी जी सके लेंगे लो नहीं को रहें नहीं कर लिए डिया कभी किसी निन जाकर आप बीडेख लीजेगा कभी उनके माबाब से मुपष्ट और हरी और करें आप को बाइध करिये ना आपके माबाब को बलाई है उनकी कांसेलिंग करिये करिए हमको यहां डिवेट में आकर चरुबाने की ब्युस्था और रूना रोकर रूने नहीं हैं उनकी जिम्मेदारी नहीं है अभी पीच में चलाए गया था कि काउंस ने कुई बिवेक सर्मा को याद होगा मेरे ख्याल से कि जो अगर बनास के रैसिंग बाइक चलाएंगे पुलिस मेनट करती है तो कि जर्मानों से इस तरह की घटना करूश सकते हैं और घटना आज की नहीं है लगातार हो रही है और हमने यह भी देखा है कि सपा सरकार में साइकल ट्रेक बने थे उन साइकल ट्रेक पर साइकल तो नहीं रोड रही पर हां गुम्टी जरूर लगी जो संजिर्गी यहां पर खताम हो रही है उसको निकर क्या कहेंगे परवक्ता सपा रविन भाई आपके माध्यम से हैं जिए ततात्मा के श्यांति के लिए प्राटना करता हूं सुथ तंतब परिवार के इश्वर शक्ति दे जिए तेके उत्तर प्रदेश में जिए रोड अग्सिडेंट में मरने वालों की संख्या सबसे ज़्यादा है इस पे भी जो आंक्रे एंजी आर्फी ने बताए थे एनेच पे 36 परसेंट होते हैं इस्टेट हाई वे पर चौविस परसेंट होते हैं इस लिए मैं कर रहा हूं कि दूनों मिला के 60% हाथ से होते हैं अग्सिडर कॉद्धक परस्टिब थे शुद्धक प्रस्टिब युद्ध तर्कार्म पीजादा काम करना चाहिए वाँ सबसे ज़्यादा आंकडे होते हैं तो सर्थकार प्रस्चिन में आएगी कि अन्य कारवा में सबसे बड़ा कारण है अब जाना जाना जो डियल बनाए जाते हैं उनकी एक प्रिया है या जान के डियल बनाएं कि यह जीक से आउपरेट कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा कि मात्र शेहजार रुपया दीजिए तो आप अपने घर बेठे रहे हैं डियल कि आज आएगा अट्पिजए जब की ओनलाइन फोटो कि खीजाने की प्रसा है वो भी लोग मेंच कर लेते हैं दलाल हुग टेजिए जिए जब फोहां पर जाना पड़ता है ना अर्टी ओफिस में लेकिन वाभी मेंनेच कर लेते हैं कि आपका फोटो भी खिचा देते हैं इस पे पुछ नहीं लगा पाई छह सालों में सरकार कि पिछले बास की जो रिपोर्ट राइ उसमें करीब करीब चार लाक साथ हजार गटनाई हुई थी जिसमें एक लाक सतर जार के लगभग लोग मरे थे साड़े चार लाक करें पर लिए यह जो जिसे प्रकार की ऑलक की मृतिव यह इस प्रकार की गटनाए होती है कम ओमर के लड़के वहासा भी स्वीडो लगाओ लगा हुआ है नहीं महां पर जो पुल की ते आहां पर समाज की है इतल obs कि तो इसलिए अपनी जिम्मादारी को जो सरकार की सकता है मैं बता रहा हूं ये लगनवु का बता रहा हूं और मेरत दिल्ली की बाद बता रहा हूं. मेरत रहा रहा हु घो चाहिए है को जो और पुरिश खड़ी रहती है, जो वह हो कहते हैं, एक वह है। झाय से प्यष्ण रहती है. करेगा फिर जितनी भी जितनी भी दूर्गटनाई हुई है ज्यादा तर रात में चैसे नो या सुभा पांस से साथ के बीच में बिल्कुल होती है जब यह जब यह आंकड़े हर बार NCRB की रिपोर्ट सेट गवर्मेंट को दे देती है इस टाइम पूलसिंग क्यों नहीं सब्सक्राइब के बारत में सुनी आपने रविन पताफ सिंग की बात सुनी और पूरा आपने प्रकड़न भी देखा है क्या कहेंगे आप जब से पहले तो जो आज जिस गटना पर आप आज यह जब रही है बहुती गंबीर मुदा है और बहुती दुखद है कि एक छोटे किसी भी अधिकारियों को समझ में नहीं आता ज दिखाई में जेता ये आजि कमरे नहीं आ एंज ए। इस के लो नहीं चुड़ आ जिखाई मेंने सक जहे जाखे लिए हैं जब एदिखना लिए को सब्सक्राइं जब नहीं को एसा बद्स अग्ण में है ज़ह जा चला नहीं जानते हैं कि आप इसको चाहर को चलाई है यह लोग चलाना नहीं जानते हैं इंशिगेटेड़ शोपी बने हुए है यह जो कैमरे लगाए हुए और आपको पाता है हर याता है पुलिस वाले के हाथ में कैमरा है वो केवल धन हुगाई का क्राम कर रहा है और यह सबसे बड़ जिकार नहीं हो आपके चैनल पर यहांसे किसी के घर कर चे आग काम बोइन लोगों को बहुत बुख numbers फिर आओ आप देखते हैं मैं कि इस तभी मैं भोलता रहता हूं मेरने CJ ञता हूं सुम्सान सुबह लstate live लोग आते हैं यहां पर कने की लिए गालिया चलाते हैं बच्चे किस तरीकी से लगातार मैं 112 पर कॉल कि करता हूं तहाने पर बता यहा us पुरा लगों की नगर अगर आप देख लीजे शाम के टाइम आप बच्चों के साथ में आप सुएम अपनी गाड़ी को लेकर नहीं जा सकते क्यूंकि रसुपदारों के बच्चे महां पर गाड़ी चलाते हैं क्योंकि अगर कोई बात हो जाती है तो यहीं रसुपदार मैंनेज करा देते हैं और यहीं हमारी प्लिस मैंनेज कराती है लीजे सब्सक्राइब करना चाहिए समाज को भी नहीं दिखा रहा चाहिए तो अपने बच्चों को इतनी हाई क्लास की दाड़ियों को प्रवाइब कर आता है बहुत च्छी बाट करें आपने जो मिडिल क्लाग और लोवर क्लास है वो उसके पास इतना पैसा नहीं है यह रसूप सब्सक्राइब करें बिल्कुल है और मैनेज करके चूट जाएंगे जी किसी एक चला कुछ किया जी कुछ फरक नहीं पड़ता आज केवल शोपीस बनाकर रखा हुआ है यह जितने चौराय आप देख लीजे आप मुख मुख चौराय पर भी देख लीजे वहां पर भी ट् लगाता आप लिए यह जाए पुलिस हो चाहें आप यह जो बिल्कुल दौस्त है जी लगातार आपने देखा होगा ने गर निगम की जो पूरा गाडियां है उस पर तो नंबर ही नहीं है नंबर नहीं हो रूड़कों पर तॉड़ नहीं है कि अब देखा होगा समचाइब पत्रों ने प्रिकाशिट किया था था जी फर्जी नंबर की रेने चल रही है आपको किसी को भी मार कशली आएंगी कहां है पाई आप करेंगे किसके लिए आप करेंगे बिलकुल ठीक है कि अब तक आप ठीकरा जो है अभी बागों को फोड़ते रहेंगे कब तक काएंगे समाज जम्मिराइए लेंगे अगा रेसिंग हो रही है रेसिक आसे नहीं लगा तर्वारी से कड़ी कारवाई कब करेंगे कब जरुमाना लेकर चोड़ते रहेंगी तो रस्टीष जाना सुबा साड़े पांथ वजी जी ट्रेफिक पूलिस की सिपाही रोड पे साड़े आट बेटीप याप से पहले कहीं आपको ट्राफिक पुलिस सार के अंदर ड्यूटी को आप में आप अरस संदर बात कह दी यानि कि सुबह सुबह जो ब्युस्ता ए वो भागवान भरुस आप कहीं भी इसको जा करके देखे अच्छा पांच बजे किसी टैफिक सिपाई की ड्यूटी नहीं होती है अच्छा ठीक है गटना साड़े पांच बजे कि जो लोगों के नाम इसमें आए वही रसूदार लोग है कि अब इसे यह है कि जब इसके माबाब इनको गारी देते हैं उनकी भी कोई जिम्मेदारी है कि नहीं है अगर जर्कार ने नियम बना दिया अंडरेज अगर बेटा गारी लेके निकलेगा तो उसके माबाब तू पकड़ा जाएगा बिल्कुल अब इसके बावजूत जिकर माबाब ऐसी चिंता नहीं करते हैं पकड़ेगा कौन पकड़ेगा पकड़ेगा नियम पना चुप दिये गया केबल खाना पूर्ती के लिए अगरो जी ऐसा नहीं है जो सरकार के नियमों के तरफ पुलिस कारवाई करती है गाड़िया पकड़ जाती है अच्छा आप देख लीजिए पोलिस ऐसा ने करती है चीज नहीं करती है चाला नहीं करती है जो उसके पास अधिकार है उसमें 302 का दुकत्मा लिखने लिए अपकी बेग सर्भा को जबाब तेरह लिए जी वीवर बोली बता रहा हूं विए च्छा काम करती है लिए जाण बसूल लेए लिए जाटकी आप ड़ूसन लिकाल निखाब पड़ी मेकर तक्ट्यों पूलिस कर रही है इसके वह जो तार आप पहुछ और हैं तो चुछ नहीं को सुधर आप भी अपने लाएंगे अच्छ थाख फिस्ट आपम डेवलप करेंगे नहीं तो आप यहां पर रेसिंग हो रही है तो वहां पर रेसिंग रहुने के लिए कोई पैरी कैड़ी नहीं लगाएंगे को इन लगाएंगे अगर आपना कहरी है कि टैपिक पुलिस सार याड बजय आती है तो मैं मान के चलू कि सुबह अनी जो समय होता है वह भागवार वरोसे ह आपका सिस्टम गवरोजी मैं जगहों पर आप देख लिए ऐसी जगहां पुलिस बैरकेडिंग लगाए रखती है अच्छा आप कड़ी कड़ेरे निकले लगारेंगे खड़ी रही रहती है अब आप सोचें कि हर मिनट हर घंटे हर चौराइब पुलिस खड़ी मिले आपको अच्छा बेवे भाई अब मेरे जवाब लेजे इतना वारा मेरा मारा प्रदेश है आपको किसीने पुलिस भरती करने से रोका है क्या आपको डबल स्ट किसीने लगाने से रोका है क्या शि अब आपको बतार हुआ कि जब कोई मंतरी आता है कोई अधिकारी आता है तो सुबहें पार जूटी लगती है श्रीमान जी बेवेक स्री अस्तों जी आपको इतला कर रहा हूं क्या रिक्त है भई आपको क्या समस्क्राइब लगती है यह नहीं लगती है क्या बात है यह गारी निकलते हैं पूरा टपे रोक दिया जाता है ना जाने कितने हार्शे हो चुके हैं अब देख सब्सक्राइब लगता है अब चाहते हैं तो आप चाहते हैं मैं कुछ नियाल को जान बरदास नहीं होगी अगर रेसे गोरी स्टम बनाई ये बापर आप मैनट कराईए यहां पर मापों को विस्टरा कहिए जड़ा वो सोच हैं कि अपने वहां को देके बेशती हैं आप माप सुम्मीत करें बेबे भाई यहां पर मैं इरिक्सा की बात कर लेता हूं डियम लखनौ और यहांपर जो कमिस्टर रख रहे हैं तमाम लोग रहें बेबे भाई भी जा इरिक्सा को प्षबंदित कीया था अब तक बहुत नियम तो आप पारन नहीं करा पाए है वहां तो संदेशा आजाती ने पुलिस कोर रोग रहा आपको इरिक्सा पकारण देश्स कोर रोग रहा है केबल खारा पूर्टी चालन कर देते हैं वार ने छोड़ देते हैं यह रिक्षे से भी हाथ से हो रहा है बीए से टक्नीक लेकर आए हैं गारी दिन लाइट जिन में चलने चाहिए वही रिक्षे राट को बेने लाइट के घुमते हैं सबारी बठाल कर सोरा सोला साल के बच्चे चला रहा है वह सिस्टम को ने जन्य आता क्या मापापी देखेंगे अब यह भी देखेंगे नहीं पर पल्लू नहीं जार सकते हैं आखरी कमेंटी चर्चा-खरम करता हूं मैं है आपको नाराजगी हो गई होगी मुझसे आज नहीं को नहीं सर्कार को कड़े में कड़ा करना ठीक नहीं है कि छल श्टप को कड़े में खड़ा करना कोलियां कर रहा हूं मैं तबाम आरेसके नहीं आपके पास बहुत देखिए अभी अभी निक्सा पर आ गए अरे भाई इन इक्सा है घरीबों के लिए विचारे गरीब उपना जीवन पार्जम कर रहे हैं अरे गरीब है तो नियम गारे तो लेंगे क्या सोला साल का लड़का चलाएं अगर कही सब्सक्राइब कर रहा हूं मैं आपको तमां वीडियो बेस दूँगा बेना लाट की चलते हैं इसा दिखा देंगे आपको अगर कही चिकायत उसके करवाई की जाएगी अगर उत्तर प्रदेश पुलिस को पुलिसिंग ना आती हो और ट्रैफिंग सुदार्ना ना आता हो तो एक है दुर्ग जीले के सस्पी अब शेक पल्लो जी उनका वीडियो देख लें डीजीपी साहब किस तरीके से ट्रैफिक वेवस्ता सुदारी जाती है एससपी किस तरीके से उतरके सड़क पर ट्रैफिक वेवस्ता को सुदारता है उस चीज को देख लें और रही बात पुलिसिंग जो होती है चोविस गंटे के लिए और फिर आगे वहां पर यहां के पुलिसिंग को सुदार है जिससे हमारे नौ नियाल बस सके और इस प्रकार के दुर्ग अटनाव को रोका जा सके जी दन्यवाद देखे गौरब जी सबसे पहले तो यह पुलिसिंग और यह आता है पुलिस को अपने जिम्मेदारियों को चैन करना चाहिए कि हमको क्या करना है हमको केबल खाले उकर पोटो खेज कर और बसूली करनी है यह लोगों को सुधार ना ले सिस्टम में सुधार लाने की बहुत ज़रूरत है और सब्सक्राइब करना है यहां पर प्रवक्ता यहां पर समाज की है पर अगर समाज यहां पर सुनवाई नहीं कर रहा है यह समाज इसको लेकर गंबी नहीं तो जिम्मेदारी आपकी कि नियम जो आपने बनाए है उनका पालन कराया जाए किसी भी नोनेहाल की जान हो या युबा की जान हो वो हमाई देश के भवेश से है और उनकी साथ खिलबार होगी उनकी जान यहां पर हार्सों में जाएगी अपनी खुसी में जाएगी रेसिंग में जाएगी रेप्तार में जाएगी तो यहां पर सवाल हम जैसे खबरम भी जबर होताएंगे आज भी ठाया है और यहां पर मैं सिस्टम को बदलने के नहीं बलकि सिस्टम को यहां पर परवत्रिक करने की बात कर रहा हूँ अगर बै को लगाने से यहां पर केबल आरोप अभी बावकों पर लगाने से काम नहीं चलेगा यहां पर सिस्टम सुदाना भी होगा मैंने के साथ मैं भी जज़्वे के साथ भी और कड़ाई के साथ भी क्योंकि जब तक कड़ाई नहीं होगी तब तक यहां पर बेहदर बेवस्था की नीब भी नहीं पड़ेगी तो आखी चर्चा में इतना ही नमस्कार